आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो ऐसे कॉइन के बारे में जो कि Web 3 के होने वाले हैं और ये दोनों कॉइन आप लोगों को काफ़ी बड़ा रिटर्न दे सकते हैं। Web 3 का जब ट्रेंड स्टार्ट होगा तो ये दोनों कॉइन आपको 20x से लेकर 100x तक का रिटर्न दे सकते हैं। तो वो दोनों कॉइन कौन से आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और साथ ही साथ आपको ये चीज़ भी बताने वाला हूँ कि आपको इनमें एंट्री कब लेनी चाहिए, एग्जिट कब लेनी चाहिए और आपको इनको कब तक होल्ड करना पड़ेगा। सारी अपडेट आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो ऑल ओवर वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। अगर आप भी यहां पर छोटी इन्वेस्टमेंट करके बड़ा रिटर्न लेना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, इसकी बिल्कुल भी मत करना क्योंकि ये दोनों कॉइन आप लोगों को बहुत बड़ा रिटर्न दिलाने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, साथ ही साथ हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो और सारे सिग्नल आपको हमारे Telegram चैनल पर ही मिलने वाले हैं, एंट्री और एग्जिट वाले। तो अभी का भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि ये दोनों कॉइन जो है Web 3 के कॉइन है, ये मैंने आपको बता दिया। और इन दोनों कॉइन की जो खास बात है ये एक दूसरे का साथ देंगे। इनकी खास बात ये किस तरीके से देंगे वो आपको आगे इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो फर्स्ट कॉइन की बात करें तो वो है Icp coin. अभी लोग सोच रहे हैं कि ICP एक डेड कॉइन है, बट अभी लोगों को ये नहीं पता है कि ये कितना बड़ा रिटर्न दे सकता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, जब सोलाना कॉइन की वैल्यू 12 डॉलर थी तब मैंने आप लोगों को बताया था कि सोलाना एक मंथ के अंदर हमें बहुत बड़ा रिटर्न दे सकता है, 200 डॉलर से लेकर 250 डॉलर तक जा सकता है। बट उस टाइम पे लोगों को ये चीज़ मजाक लगी थी, लेकिन सेम वही चीज़ हुई थी जो मैंने आप लोगों को बताया था, वो 12 डॉलर से दो सौ उनसठ डॉलर तक गया था। तो अब आप ये देख लो, मैंने जब उस टाइम पे बताया था 12 डॉलर था और एक महीने के अंदर अंदर उसने कितना बड़ा रिटर्न दिया हमें, ट्वेंटी एक्स से भी ज़्यादा का रिटर्न दिया था। मैंने भी उस कॉइन में इन्वेस्टमेंट की थी, 10 कॉइन मैंने बाय किए थे उसके और मुझे काफ़ी बड़ा रिटर्न मिला था। और जो मेरे ओल्ड सब्सक्राइबर हैं उन सभी को पता होगा कि मैंने इस चीज़ के बारे में बताया था और रिटर्न काफ़ी बड़ा लिया था। अब मैं आपको इस वीडियो में दो ये कॉइन बता रहा हूँ जो कि आपको सेम ऐसे ही रिटर्न दे सकते हैं जैसे कि हमें सोलाना कॉइन ने दिया था। अभी ICP की वैल्यू चल रही है 16 डॉलर, लगभग 17 डॉलर के आसपास मान के चलो, और इसकी मार्केट रैंक 39 चल रही है। इसका Twitter हैंडल अकाउंट भी दिखाऊंगा अभी आपको। मार्केट के बहुत ज़्यादा बेस्ट है, ट्रेडिंग वॉल्यूम भी ज़बरदस्त है और इसका ऑल टाइम हाई देखो, अभी आपको इसके दो ऑल टाइम हाई दिखाने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, सबका एक ऑल टाइम हाई होता है बट इसके दो हैं, अभी आपको दिखाऊंगा वो कैसे। आप यहाँ पर देख सकते हो कॉइन मोमो वेबसाइट पे इसका ऑल टाइम हाई कितना शो हो रहा है, 700 डॉलर। अगर आप कॉइन गीको पे या फिर कॉइन मार्केट के पे चेक करोगे तो वहाँ पे हो सकता है 10-20 डॉलर का फ़र्क हो, मतलब कि कहीं पे ज़्यादा हो सकता है कहीं पे कम। इसका ऑल टाइम लो जो इसने अभी बनाया हाल फिलहाल में 14 डॉलर है, लगभग 15 डॉलर के आसपास। जो इसका प्लस पॉइंट है, अब वो आप देखना कि ये कितना बड़ा रिटर्न देगा ICP. फिर आप खुद ही एक्सपेक्ट कर सकते हो और खुद ही ये सोच सकते हो कि ये कितना बड़ा रिटर्न हमें देने वाला है, हमें इसमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या फिर नहीं। तो मैंने Binance एक्सचेंज ओपन कर लिया। जब इसकी Binance एक्सचेंज पे लिस्टिंग हुई थी वो चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ। मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ ICP। ICP first वाला आ गया, यूएसडीटी के पेयर में दिखा रहा हूँ आपको। आप यहाँ पर देखो, ये देखो, ये मैंने 15 मिनट का चार्ट ओपन करके रखा भी हाल फिलहाल में यहाँ पे।
अब मैं इसको करता हूँ वन मंथ के चार्ट पे, तो आपको मैं यहाँ पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर वन मंथ के चार्ट में आप यहाँ पर देख सकते हो कितना ऑल टाइम है इसका, 2831 डॉलर, लगभग 2800 डॉलर प्लस इसका ऑल टाइम हाई है जब ये Binance एक्सचेंज पे लिस्ट हुआ था। इसकी जो लिस्टिंग हुई थी 110 डॉलर पे लिस्टिंग हुई थी Binance एक्सचेंज पे। लेकिन आप लोगों को पता है जब भी कोई कॉइन या फिर कोई भी टोकन Binance एक्सचेंज पे आता है तो उसकी हाई कितनी ज़्यादा बनती है और उसमें हमें रिटर्न कितना बड़ा मिलता है। तो सेम ICP के साथ हुआ था, जैसे इसकी लिस्टिंग हुई लोगों ने इसको बाय करना शुरू करा और इसकी हाई कितनी बनी कि इसने फर्स्ट डे वाले दिन ही लगभग 25x तक का रिटर्न दे दिया था। तो अट्ठाईस सौ इकतीस डॉलर का इसने हाई बनाया, बट उसके बाद अभी ये डाउन ट्रेंड में, कंटिन्यू डाउन ट्रेंड में, और इसकी वैल्यू कितनी चली सोलह डॉलर, लगभग सत्रह डॉलर पकड़ के चलो। और आप लोगों को एक चीज़ पता ही होगी, जब भी कोई Crypto करेंसी या कोई भी बेस्ट कॉइन जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हो वो अपने ऑल टाइम हाई से जब भी नीचे आता है वो वापस से अपने ऑल टाइम हाई को टच करने ज़रूर जाता है। थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है बट उसको टच भी करता है, ब्रेक भी करता है और अपना ऑल टाइम हाई न्यू भी बनाता है। तो इसके दो ऑल टाइम हाई मैंने आपको दिखा दिए, पहला जो कॉइन गिको, कॉइन मार्केट कैप और साथ ही साथ आपको कॉइन मोमो वेबसाइट पे देखने को मिलेगा। सेकंड जो Binance एक्सचेंज पे जिस दिन लिस्टिंग हुई थी उस दिन के हिसाब से इसका ऑल टाइम हाई है अट्ठाईस सौ इकतीस डॉलर। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपको इसमें एंट्री लेनी चाहिए नहीं, वो तो आप खुद ही समझ गए होंगे। कितने कॉइन इसके बाय करने चाहिए, अभी जो इसकी वैल्यू चली कम से कम हंड्रेड कॉइन मेरे हिसाब से बाय करने चाहिए, बट मुझे पता है सभी का इतना बजट नहीं है। मैंने खुद फिफ्टीन कॉइन इसके बाय करके रखे हैं, तो आप लोग भी फिफ्टीन कॉइन इसके कम से कम बाय करके रखो और साथ ही साथ स्टेकिंग पे लगा दो। Binance एक्सचेंज पे ही बाय करना है, स्टेकिंग पे लगा देना। टेन कॉइन बाय करोगे ना तो उसकी जब आप स्टेकिंग करोगे लगभग कोई 25.39% का रिटर्न मिल रहा है पर ईयर के हिसाब से, ठीक है। लेकिन आप उसमें टोटल टेन कॉइन ही लगा सकते हो स्टेकिंग के लिए, तो कम से कम इसके टेन कॉइन तो बाय करके रखो। अब बात आती है कि इसको होल्ड कब तक करना है और हमें रिटर्न कितना बड़ा दे सकता है, किस ऑल टाइम हाई पे हमें इसको सेल करना है, सात सौ डॉलर पे या फिर अट्ठाईस सौ इकतीस पे। तो देखो मैंने ये चीज़ बता दी, टेन कॉइन इसके कम से कम बाय करके रखने हैं। अब इसके दो ऑल टाइम हाई है, हम दोनों पे सेल करेंगे। कैसे सेल करेंगे, आपने टेन कॉइन बाय करके रखे, आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए लेके चलो। आपका विजन ये होना चाहिए बस कि अब मुझे इसको चाहे एक साल होल्ड करके रखना पड़े या फिर दस साल, मैं इसको सेल तभी करूंगा जब ये सात सौ डॉलर को टच करेगा, तब आपको अपने सिर्फ पाँच कॉइन सेल करने हैं, ठीक है। फिर आप पाँच कॉइन होल्ड करके रखो। फिर आप ये विजन बनाओ, नेक्स्ट विजन आपका ये होना चाहिए कि जब ये अपने सेकंड ऑल टाइम हाई पे जाएगा, मतलब कि अट्ठाईस सौ इकतीस, तब आप इसको सेल करोगे। मैं ये नहीं कह रहा कि आप सेम उसी वैल्यू पे, आप लगभग इसको जैसे ये जाता है दो हज़ार डॉलर भी जाता है तो, तो भी आप इसको सेल कर सकते हो, आपको रिटर्न काफ़ी बड़ा मिलेगा। अभी एक कॉइन की वैल्यू आप यहाँ पर देख सकते हो डॉलर के पेयर में कितनी कम है, आईएनआर के पेयर में अभी मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर कितनी चल रही है और फिर उस हिसाब से भी आपको बताऊंगा। तो देखो यहाँ पर इसकी करंट वैल्यू लगभग तेरह सौ रुपये के आसपास है आईएनआर के पेयर में, ठीक है, जिस वक्त वीडियो शूट कर रहा हूँ। ऑल टाइम हाई यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ इक्यावन हज़ार, मैंने आपको बताया हुआ सत्तावन हज़ार इसका ऑल टाइम हाई है, यहाँ पे कमी शो होता है, ठीक है। तो आपका पहला विजन होना चाहिए आईएनआर के बारे में कि मैं जब ये सत्तावन हज़ार जाएगा या पचास हज़ार जाएगा तब मैं इसके फाइव कॉइन सेल कर दूंगा, ठीक है। पहला विजन हो गया ये। सेकंड विजन आईएनआर के बारे में कितने पे सेल करना है वो चीज़ अभी आपको कैलकुलेट करके दिखाने वाला हूँ। तो देखो बारह सौ सत्तर रुपये इसकी एक कॉइन की वैल्यू है।
दस कॉइन बाय करोगे ना बारह हज़ार सात सौ के होंगे, लेकिन जब आप इसके पाँच कॉइन भी सेल करोगे ना तो आपको लाखों में रिटर्न मिलेगा। तीस परसेंट टैक्स भी पे करोगे ना कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। फिर पाँच कॉइन होल्ड करके रखना। देखो अब हम यहाँ पर आ जाता है कैलकुलेटर में, मैं यहाँ पर इसको क्लियर कर देता हूँ। और देखो यहाँ पर मैंने क्या बताया, अट्ठाईस सौ इकतीस इसका ऑल टाइम हाई है। एक डॉलर की वैल्यू आप नॉर्मल सेवेंटी फाइव रुपीज़ पकड़ लो, कितना हो गया दो लाख बारह हज़ार, ठीक है। और आप पाँच कॉइन इसके जब सेल करोगे, जब ये दो लाख बारह हज़ार जाएगा, दो लाख नहीं, आप मैं मानता हूँ यहाँ पर आप इसको जब ये डेढ़ लाख जाएगा आप तब इसको सेल करोगे, ठीक है। पाँच कॉइन कितने होंगे, साढ़े सात लाख रुपए। आपने टोटल इन्वेस्टमेंट कितनी की अभी के हिसाब से, बारह हज़ार सात सौ रुपये। लेकिन जब आप इसको पचास हज़ार रुपये अपने पाँच कॉइन पहले ही सेल कर दोगे तो आपको कितना रिटर्न मिला, ढाई लाख का। आपका प्रॉफिट भी आ गया, ठीक है, और आपकी जो इन्वेस्टमेंट थी वो भी आ गई। इसके बाद भी आपके पास पाँच कॉइन बचे हुए हैं, वो आप कब सेल करोगे, जब ये जाएगा डेढ़ लाख पे। तो अब आप यहाँ पर देखो आपको टोटल रिटर्न कितना मिलेगा दस कॉइन से, ढाई लाख आपको ही मिले, साढ़े सात लाख वे, तो कितना हो गए दस लाख रुपए। इन्वेस्टमेंट कितनी कर रहे हो, बारह हज़ार सात सौ रुपये की। तो इस हिसाब से आपका प्रॉफिट कितना हुआ, नौ लाख सतासी हज़ार तीन सौ रुपये। अगर अब आप इसमें से तीस परसेंट गवर्नमेंट को टैक्स पे करते हो, चार परसेंट का सरचार्ज रहेगा, तो चौंतीस परसेंट हम यहाँ पर माइनस कर देते हैं। कितना गया, तीन लाख पैंतीस हज़ार छः सौ बयासी रुपये गवर्नमेंट को हमने टैक्स पे कर दिया। हमें रिटर्न उसके बाद भी कितना बड़ा मिल रहा है, छः लाख इक्यावन हज़ार रुपये का रिटर्न हमें इससे मिलेगा। तो ये दोनों विजन लेके चलो, पहला कि पाँच कॉइन आपको कब सेल करने हैं, पचास हज़ार रुपये पे। दूसरा कब सेल करने, डेढ़ लाख रुपए या फिर उससे ऊपर जब प्राइस आएगी। ये मैंने डेढ़ लाख रुपए का वो लिया है एक एग्जांपल, बट मैं सेल कब करूंगा, जब ये दो लाख रुपए के आसपास जाएगा, अपने सारे कॉइन ही मैं तब सेल करूंगा। यह है ICP को लेकर मेरा विजन, मैंने आपको यहाँ पर बता दिया, ठीक है। इसका ऑल टाइम हाई और जो ऑल टाइम लो वो आप लोगों को दिखा दिया यहाँ पर। ज़बरदस्त कॉइन रहने वाला, Web 3 का कॉइन है। ये वर्क कर रहे हैं इस चीज़ को लेकर कि जो हम इंटरनेट यूज़ करते हैं उसको डिसेंट्रलाइज कैसे किया जाए ताकि किसी का कंट्रोल ना हो। अब जो सेकंड कॉइन है वो इसके साथ मिलकर कैसे वर्क करने वाला है, अब वो आपको दिखा देता हूँ। वो भी इतना ही बड़ा रिटर्न दे सकता है आप लोगों को। कितने एक्स तक का रिटर्न बैठ रहा है वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना मुझे, ठीक है। Filecoin, सेकंड कॉइन है Filecoin, इसका क्या वर्क है, जो हमारा डाटा है उसके लिए हमें स्टोरेज की ज़रूरत पड़ती है, तो ये उसी चीज़ का काम करता है। क्लाउड स्टोरेज के लिए इसको यूज़ किया जाता है और इनका भी वर्क सेम है। Web 3 का कॉइन है कि इसको भी डिसेंट्रलाइज किया जाए ताकि किसी के हाथ ना लग सके हमारा डाटा, ठीक है। ICP की मार्केट रैंक अभी आपको दिखाई थर्टी नाइन, इसकी रैंक फोर्टी है। दोनों ऐसे कॉइन है ना जो आपको टॉप फिफ्टीन में मिलेंगे, मतलब कि पंद्रह रैंक के अंदर अंदर मिलेंगे दोनों कॉइन आपको आने वाले दो तीन साल के अंदर अंदर। मार्केट कैप बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है और ट्रेडिंग वॉल्यूम भी। और मैंने इस कॉइन में भी काफ़ी बड़ा रिटर्न लिया था। कैसे लिया था, सत्ताईस सौ पचास रुपये के आसपास मैंने इसके दस या फिर चौदह कॉइन बाय किए थे। उस टाइम मैंने आप लोगों को बताया भी था कि इसके दो तीन कॉइन कम से कम बाय करके रखो और चौदह हज़ार रुपये सेलिंग टारगेट लगाना। बट ये गया कितना था, इक्कीस हज़ार रुपये के आसपास गया था। और मैंने जो सेल किए थे अपने सारे कॉइन वो लगभग कोई साढ़े चौदह हज़ार रुपये के आसपास सेल कर दिए थे। तो इस कॉइन से भी मुझे काफ़ी बड़ा रिटर्न मिला था। अब ये सेम उसी लेवल पे है, बल्कि उससे भी नीचे आ चुका। उस टाइम पे मैंने बाय किया था सत्ताईस सौ पचास रुपये के आसपास, अब ये चल रहे चौदह सौ पचास रुपये के आसपास इस कॉइन की वैल्यू चल रही है।
मार्केट रैंक आपको बताई दी है, इसका ऑल टाइम हाई यहाँ पे कितना शो रहा है, सत्रह हज़ार तीन सौ सड़सठ रुपये, जबकि जबकि मैंने अभी आपको क्या बताया इक्कीस हज़ार रुपये प्लस गया था। कॉइन मोमो वेबसाइट पे आईएनआर के पेयर में हमेशा कमी शो करता है, मुझे नहीं पता क्यों शो करता है, बट कमी शो होता है। ऑल टाइम लो इसने अभी हाल फिलहाल में बनाया है बारह सौ पचास रुपये का। तो ये कॉइन भी आप लोगों को काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है और ये ट्वेंटी एक्स तो आप लोगों को बहुत आराम से देगा। जब तक ये इक्कीस हज़ार भी जाएगा ना तब तक आपको यहाँ पर काफ़ी बड़ा रिटर्न मिल चुका होगा। टेन एक्स से लेकर फिफ्टीन एक्स तक का रिटर्न आपको यहाँ पर आराम से मिल चुका होगा। बट ये कॉइन भी सेम उसी सिचुएशन में जिस सिचुएशन में भी ICP चल रहा है, इसे भी लोग क्या सोच रहे हैं डेड कॉइन है। यूएसडीटी के पेयर में आपको कन्वर्ट करके दिखा देता हूँ, आईएनआर के पेयर में और यूएसडी के पेयर में, दोनों के पेयर में इसलिए बता रहा हूँ ताकि ज़रा से भी कंफ्यूजन न रहे, क्योंकि कुछ सब्सक्राइबर्स ऐसे हैं जिनको यूएसडीटी के पेयर में ही समझ में आता है सिर्फ। तो आईएनआर के पेयर में बताती है, डॉलर के पेयर में आप यहाँ पर देखो लगभग उन्नीस डॉलर के आसपास इसकी वैल्यू चल रही है। यहाँ पर जो इसका ऑल टाइम है डॉलर के पेयर में देखो, यहाँ पर ये बिल्कुल सही शो होता है डॉलर के पेयर में टू थर्टी सिक्स, दो सौ छत्तीस डॉलर इसका ऑल टाइम हाई है, ठीक है। जब तक ये अपने ऑल टाइम हाई पे जाएगा जब तक ये आपको टेन एक्स से लेकर ट्वेल्व एक्स तक का रिटर्न दे चुका होगा, ठीक है। बट ये फिर आगे भी अपना ऑल टाइम हाई बनाएगा तो तब आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट होगा। तो इस कॉइन के भी कम से कम आप दस कॉइन बाय करके रखो। पहला टारगेट आपका पाँच कॉइन का वही होगा, जब ऑल टाइम हाई पे जाएगा तब आप सेल करोगे, फिर पाँच कॉइन होल्ड करके रखोगे, फिर आपका जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो आप ये लेके चलो कि जब इसकी वैल्यू तीस हज़ार रुपये या फिर तीस हज़ार रुपये प्लस जाएगी मैं तब इसको सेल करूंगा। और मेरा सेम यही विजन है इन दोनों कॉइन को लेकर, क्योंकि Web3 के बहुत ही ज़्यादा बेस्ट कॉइन रहने वाले हैं। एक का काम है नेट को डिसेंट्रलाइज करना, इंटरनेट को, दूसरा का काम है हमारा जो डाटा है उसको क्लाउड स्टोरेज के रूप में डिसेंट्रलाइज करना। तो दोनों कॉइन Web3 के बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा बेस्ट कॉइन होने वाले हैं। तो मैं इन दोनों कॉइन को लेकर बहुत ही ज़्यादा बुलिश हूँ, but as a long term में, ना कि शॉर्ट टर्म में। ये नहीं कि आज आपने बाई किया एक महीने बाद या दो महीने बाद या फिर तीन महीने बाद आपको रिटर्न मिल जाएगा, नहीं, आपको कम से कम दो तीन साल तक तो होल्ड करना पड़ेगा। हाँ, Filecoin ऐसा है जो कि आपको अगर मार्केट ठीक होती है तो दो तीन महीने के अंदर अंदर फोर एक्स से लेकर फाइव एक्स तक का तो रिटर्न बहुत ही ज़्यादा आराम से दे देगा, बट ICP नहीं दे पाएगा अभी क्योंकि उसकी हालात बहुत ज़्यादा डाउन है। बट हाँ, इन दोनों कॉइन की स्टेकिंग है, दोनों को बाय करो, स्टेकिंग पे लगा दो Binance एक्सचेंज पे, अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। सो गाइस, ये थी वीडियो इन दोनों कॉइन से रिलेटेड। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन या कोई भी कंफ्यूजन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लेना ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।